Hello friends, welcome back to Shivanya Rasoi. तो आज मैं उपस्थित हूँ एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी जो कि Niramis Aludam की सब्जी है। बिना प्याज और लहसुन के भी ये सब्जी बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे आलू को बॉईल कर ली हूँ और मैं इसके छिलके को उतार देती हूँ। अब इसके सभी छिलकों को मैं उतार दूँगी और ये हमारा आलू अच्छी तरह से छिल चुका है। अब मैं एक कढ़ाई गर्म कर लेती हूँ और कढ़ाई गर्म हो जाने पे मैं इसमें सरसों तेल डाल दूँगी। मुझे इसमें आलू को फ्राई करना है। अब मैं यहाँ पे तेल गर्म हो जाने के बाद आलू को डाल दूँगी और मैं इसे मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक फ्राई कर लूँगी और इसके ऊपर एक अच्छी सी परत आ जाए, मुझे इस तरीके से फ्राई करना है। और ये देखिए पाँच मिनट बाद इसके ऊपर बहुत अच्छी सी परत आ चुकी है ब्राउन कलर की और ये हमारा आलू अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैं यहाँ पे साबुत मसालों में गोल मिर्च, गरम मसाले और ये थोड़ी सी अदरक है, मैं इसका एक फाइन पेस्ट तैयार कर लूँगी। अब मैं उसी कढ़ाई में सरसों की तेल डाल देती हूँ और मैं इसमें जीरा और सूखी मिर्च की फोरन डाल दूँगी और ये चटक जाने के बाद मैं इसमें पिसे हुए मसालों को डाल दूँगी। अब मैं यहाँ पे थोड़ी सी पाउडर मसाले जिसमें जीरा है और ये थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी नमक मैं डाल देती हूँ और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी और मैं इसे ढक ढक कर करीब पाँच से दस मिनट तक फ्राई कर लूँगी। मुझे इसे तब तक फ्राई करना है जब तक इसके चारों तरफ तेल अच्छे से ना आ जाए। पाँच मिनट तक फ्राई हो जाने के बाद मैं यहाँ पे काश्मीरी मिर्च डाल देती हूँ, जिससे सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आता है। और यहाँ पे दो हरी मिर्च डाल दी हूँ। ये काश्मीरी मिर्च ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं इसे दो मिनट तक फ्राई कर ली हूँ। अब मैं यहाँ पे ये देखिए मसाले अच्छे से पक चुके हैं। अब मैं यहाँ पे पोस्तों का पेस्ट डाल देती हूँ। अब मैं इसे भी करीब तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लूँगी मीडियम फ्लेम पर। ये हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो मैं अब इसमें ऐड कर देती हूँ आलू को, जिसे कि मैं पहले से फ्राई करके रखी थी। और मैं इसे भी करीब दो तीन मिनट तक फ्राई कर लेती हूँ, जिससे कि मसाले इसके अंदर भी अब्जॉर्ब हो जाए। अब इसे भून लेने के बाद मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। मैं यहाँ पे ज़्यादा पानी नहीं डाली हूँ, आप अपनी ग्रेवी के अनुसार इसमें पानी डालिएगा। अब मैं इसे थोड़ा चला देती हूँ और मैं इसे ढक कर छोड़ दूँगी करीब एक उबाल आने के लिए। और दो तीन मिनट बाद इसमें उबाल आ चुकी है सब्जी में। और ये देखिए सब्जी का टेक्सचर बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये हमारी गर्मा गर्म Niramis Aludam बनकर रेडी है। तो चलिए मैं इसे सर्व करती हूँ। ये देखिए इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा है। मैं इसे सर्व करके आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए, ये देखकर मुंह में पानी आ गया ना, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आशा करती हूँ आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो आप इस फेस्टिवल इस Niramis Aludam को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको सब्ज़ी कैसी लगी। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और साथ ही लाइक तो बनता है। फिर मिलते हैं एक ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए keep cooking and enjoy eating.